सब्सक्राइब करें सिटी न्यूज जारकन वपाएं जारकन की तमाम खबरें सातों पंचायत में अलाओ की बेवस्ता नहीं की गई है आपको बताते चले कि चार दिनों से लगातार ठंड पढ़ने से लोग घरों में दुपके हुए हैं लोग जिलापरसासन से अलाओ का गुहार लगाए हैं वहीं अंचला दिकारी मेहगन मतों से पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि कितार परखंड के सभी पंचायतों में अलाओ की बेवस्ता कराई जाएगी इस ठंड से मुकुंदपूर पंचायत के समाज से भी मुगासा योगेंदर कुमार सिंग ने कहा कि जिलापरसासन को इस ठंड से निजाद दिलाने के लिए कितार परखंड के सभी पंचायतों में अलाओ की बेवस्ता करनी चाहिए थंड से निजाद पाने के लिए आग का सहरा ले रहे हैं सभी सभी पंचायतों व्यवस्ता होनी चाहिए कितार से सुरज कुमार की रिपोर्ट अब एक घंटा बाद लग रहा है कि पारा वहीं पहुंच जाएगा इतनी काफी ठंड़क है इतनी काफी ठंड़क है कि ब्रीधों को बचना बचना बड़ा मुश्किल सा हो रहा है सरकार को चाहिए था कि इस स्थिति में गाओं के हर चौक चौरा है पर अलाव का बेवस्था करा दे लकड़ी का बेवस्था होता है जिनके पास कोई सुभधा नहीं है उनके साथ जीवन ठंड में बड़ा मुश्किल से जी रहा है लोग तीन बज़े ही सोच रहे कि घार में बंद करके और सो जाए इतनी काफी ठंड़क है साम का समय है और रात भी नहीं हुई है और ठंड देख रहे हैं कि आपके हैं पूरा अलाव लगा कर बैठे हुए हैं आप लोग हम लोग क्या करें इतनी काफी ठंड़क है कि नहीं अगर ब्रवस्था करेंगे नहीं बड़िट के ताप रहेंगे तो ठंड़ा से हम लोग जी सावस्था में ठंड़ा जकर लेगा तो दिकत होगी